में बनाने जा रहा हूँ अंडे की कोई डिश अंडे की क्या डिश बनाएं अंडे का पकोडा बनाने तो कैसा रहें? अंडे का पकोड़ा जी हां अंडे का पकोड़ा बनाएंगे हम इसमें उबले अंडे का भी इस्तेमाल करेंगे और साथ में पकोड़े बनाने के लिए बेसन चाहिए हां बेसन भी है मेरे पास तो बेसन का इस्तेमाल करेंगे अंडा कभी-कभी गैस्ट्रिक करता है घबराने क बात नहीं हम अद्रक डालेंगे ये गैस को काड़ देगी प्यास डालेंगे तो अंडे से जो कोलेस्टरॉल बढ़ता हो भी नहीं पढ़ेगा हरी मिर्च स्वादनुसार ले लेंगे प्राई करने के लिए तेल है मेरे पास साथ में थोड़ी सी लाल मिर्च गरम मसाला हल्दी और नमक तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अंडे का पकोड़ा तो एक पकोड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम अंडे का बैटर एक तयार कर लेते हैं जिसमें हम ये पकोड़े तलेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम बेसन ले लेते हैं थोड़ा सा बेसन तो यह हमने बेसन ले लिया है और बेसन में हम डालेंगे पहले थोड़े ड्राइब मसाले, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला पाउडर, आप चाहें तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और जब तक हम यह कर रहे हैं, तेल को गरम होने रख देते हैं, और अब हम इसमें डालते हैं, थोड़ी से अधरक, आरदस बारीक कटे हुए पीसे, थोड़ा सा प्याज, एक से दो चमच, और हरी मिर्च, बारीक कटी हुई स्वादा नुसार, और इसको एक मिक्स दे देते हैं, और अब हम इसमें अंडे डालनेंगे, यह बैटर हमें थिन नहीं बनाना है, थिक बैटर बनाना है, तो एक एक करके आप अंडा डालें, अब ही इसमें एक अंडा और चला जाएगा, तो यह आप देख सकते हैं, हमारा थिक बैटर तयार हो गया है, इसको बहुत अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है, नहीं तो बीच में बेशन के लंप रह जाएंगे, तो फिर जैसे पकोड़े हम बनाना चाहते हैं, वैसे पकोड़े नहीं बनेंगे, तो इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कीजिए, क्योंकि एक वाइट को जब एर मिलती है, जब आप अच्छे से एक वाइट को मिक्स कर लेते हैं, और ये जो हमने अंडे काट लिये हैं, ये हम डालेंगे, बैटर के अंदर, तो ये अंडे जाएंगे इसके अंदर, और इसको मिक्स कर लेंगे, तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, अब क्या गरना है, तेल गरम हो रहा है, पकोड़ों को तल लेते हैं, तो ये हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी प्रॉपर आ गई है, एक चीज का ध्यान रखिएगा, कई बार बैटर पतला होने लगता है, अब जो पकोड़े हैं, उनको फ्राइ कर लेते हैं, और हाथों का इस्तेमाल करना पड़ेगा इसके लिए, तो थोड़ा सा छोटे छोटे पकोड़े, जैसे साइस के आपको चाहिए हो, वैसे बना ले, इसको जल्दी से पलटना होगा, तो यह सारे हमने बना लिए, अब इनको जो आपने पहले डाले थे, उनको पलटना पड़ेगा, नहीं तो ज्यादा क्रिस्प हो जाएंगे, आप देख सकते हैं, चुकि हमने इसमें अंडे का इस्तेमाल किया है, बैटर में तो यह फूल रहे हैं काफी, और यह स्पॉंजी पकोड़े आपको बहुत अच्छे लगते हैं, खाने में एकदम डिफरेंट लगते हैं, नॉर्मल पकोड़ों से, तो आप देख सकते हैं कि हमारे जो अंडे के पकोड़े हैं, फर्स क्लास ब्राउन हो गए हैं, काफी क्रिस्प हो गए हैं, स्पॉंजी तो तैयार हैं, अंडे के पकोड़े, पकोड़े आपने कई तरह के खाये हैं, बारिश का दिन हो, तो ये वाले पकोड़े ज़रू ट्राइ कीजिएगा, खाने के बाद आपको पता चलेगा, कि ऐसे पकोड़े आपने पहले कभी नहीं खायें, और इसी तरह की इंटरस्टि रासिपी के साथ, बचरो स्कूपिंग में!